Hello everyone. So last lecture में हमने एस ओ पी एक्सप्रेशंस पढ़े थे, यानी कि सम ऑफ प्रोडक्ट। आज हम स्टार्ट करेंगे पी ओ एस फॉर्म, यानी कि प्रोडक्ट ऑफ सम, और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि किसी भी टेबल में मिन टर्म्स किनको बोला जाता है और मैक्स टर्म्स किसे बोला जाता है। तो देखिए प्रोडक्ट ऑफ सम क्या है, जैसे सम ऑफ प्रोडक्ट में क्या था कि हम प्रोडक्ट कर रहे थे और उसके बाद हम उसका सम कर रहे थे, तो means x dot y plus y dot z bar. तो ये एक मिन टर्म है, ये एक मिन टर्म है, और उसके बाद में आप इनको सम कर रहे हैं। प्रोडक्ट ऑफ सम में क्या होगा, आप पहले सम करेंगे और देन आप उनका प्रोडक्ट करेंगे। ओके, सो आपने देखिए क्या किया, x प्लस वाई बार, तो x प्लस वाई बार अपने आप में एक टर्म है, क्लियर। और पीओएस फॉर्म के टर्म्स को हम कहते हैं मैक्स टर्म। क्या कहते हैं हम, max term. Okay, is a sum term, this is called max term और मैक्स टर्म्स। और क्या किया जाता है, लॉजिकली एंड, मतलब मल्टीप्लाई। क्लियर। तो x अगर सिंगल है तो ये एसओपी भी हो सकता है, पीओएस भी हो सकता है। यहाँ देखिए, यहाँ तीन टर्म है आपके पास, तीन मैक्स टर्म है, ये सेकंड मैक्स टर्म है, ये थर्ड मैक्स टर्म है, और उसके बाद आपने ये एंड ऑपरेशन कर रखा है। ओके, इस तरीके से यहाँ पे देखिए इस, इस मैक्स टर्म में दो वेरिएबल्स हैं, दो लिटरल्स हैं, यहाँ पे तीन वेरिएबल्स हैं इस मैक्स टर्म में, यहाँ पे दो वेरिएबल्स हैं, ये एक मैक्स टर्म है, ओके, डॉट एंड ऑपरेशन कर रखा है, और ये दूसरा मैक्स टर्म। तो इस तरीके से हम बेसिकली मैक्स टर्म्स को एंड ऑपरेशन करके प्रोडक्ट ऑफ सम फॉर्म में लिखते हैं। चलिए, तो सिंपली जैसा हम एसओपी फॉर्म के लिए कर रहे थे कि हम टेबल बनाएंगे, देन हम वैल्यूज फाइंड आउट करेंगे और उनके फिर आउटपुट्स को लिखेंगे और फिर किसी एक पर्टिकुलर तरीके से उनको रिप्रेजेंट करेंगे। तो देखिए पीओएस फॉर्म में हम क्या करते हैं। अब एसओपी फॉर्म में जब हम एसओपी फॉर्म पढ़ रहे थे तो हम क्या आउटपुट कंसीडर कर रहे थे, वन। तो यानी कि मेरा हर एक वेरिएबल वन फॉर्म में लिखा जाए, आउटपुट वो क्या दे, वन दे। पीओएस फॉर्म में हम इसका जस्ट क्या करते हैं, रिवर्स। तो यानी पीओएस फॉर्म में हम क्या कंसीडर करेंगे, जीरो। तो यहाँ पर हम उन वैल्यूज को लेंगे, उन आउटपुट्स को लेंगे जो हमें कैसी वैल्यू दे रहे होंगे आउटपुट में, जीरो। तो सबसे पहले देखते हैं कि वो टर्म्स कौन से हैं। तो देखिए जीरो, यहाँ जीरो मिल रहा है, यहाँ जीरो मिल रहा है, ये जीरो है और ये जीरो है। ओके, तो देखिए इसको मैं क्या रीड करूंगा, zero one two three four five six and seven. अब देखिए, अब इसको मैं रीड करता हूं। अब मुझे आउटपुट किस फॉर्म में चाहिए, जीरो फॉर्म में। ओके, तो x जीरो है तो मैं इसे क्या लिखूंगा, x, ये भी जीरो है तो मैं इसे क्या लिखूंगा, y, इसे क्या लिखूंगा, z।
ओके, अगर मैं यहाँ रीड करूँ तो मैं इसे क्या लिखूँगा, x, यहाँ y one है, मुझे क्या चाहिए, जीरो, तो मैं क्या लिखूँगा, y बार then z। इसे मैं लिखूँगा x y bar, again one है, मुझे जीरो चाहिए, यहाँ z one है, मुझे जीरो चाहिए, z बार। इसके लिए मैं लिखूँगा x बार, यहाँ y और यहाँ z बार। इसके लिए x bar, y bar and z। Clear? देखिए बाकी जो आउटपुट्स हैं वो क्या है, वन, तो मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है, मुझे वो आउटपुट्स देखने हैं जहां वैल्यू क्या हो, जीरो हो, और then मैं उनके लिटरल्स को, उनके इनपुट वेरिएबल्स को पढ़ूँगा और ये कंसीडर करूँगा कि वो मुझे कैसा आउटपुट दें जनरेट करके, जीरो। क्लियर? अब देखिए एसओपी फॉर्म में हम क्या करते थे, हम इनको प्रोडक्ट करते थे, तो पीओएस फॉर्म में हम इन्हें क्या करेंगे, सम। तो अगर मैं इसे यहाँ लिखूं तो ये क्या बनेगा, x plus y plus z, ये क्या बनेगा, x plus y bar plus z, ये क्या बनेगा, x plus y bar plus z bar, this one x bar plus y plus z bar, and this is x bar plus y bar plus z। Clear? इतना क्लियर है? कोई डाउट? हमने सिंपली क्या किया, जीरो रीड किया, उसके आगे गए, उनके टर्म्स को पढ़ा और उनको इस फॉर्म में लिख दिया, क्योंकि पीओएस फॉर्म में हमें क्या करना है, सारे वेरिएबल्स को, इनपुट वेरिएबल्स को सम करना है, उसके बाद हम उनको एड ऑन करेंगे। तो ये हो गया। अब देखिए मिन टर्म्स में, यानी कि एसओपी फॉर्म में हम मिन टर्म्स को कैसे लिख रहे थे, स्मॉल में। पीओएस फॉर्म में हम उसे कैसे लिखेंगे, कैपिटल एम में। ओके, तो अगर जीरो था तो हमने लिखा M zero, M one, M five, ऐसे ही लिखा। तो हम यहाँ पे भी ऐसे ही लिखेंगे, कैपिटल एम, ये कितना रीड कर रहे हैं हम इसको, जीरो, ये जीरो है। ये कितना है, एम टू, तो यहाँ एम टू लिख देंगे। ये कितना है, एम थ्री, तो यहाँ थ्री लिख देंगे। This one is M five and this is M six. Okay, तो ये हमने लिख दिया। तो देखिए x plus y plus z पहला मैक्स टर्म बना, x plus y bar z, x plus y bar plus z, x plus y bar plus z, x plus y bar plus z bar, ये हो गया, और बाकी के दो टर्म्स ये हो गए। अब हम इन सब में क्या कर देंगे, एंड ऑपरेशन अप्लाई कर लेंगे। ठीक है, तो देखिए मैंने क्या क्या वैल्यूज बनाई, M zero, M two, M three, M five, M six. So M zero, M two, M three, M five, M six. Okay, अब देखिए सम ऑफ प्रोडक्ट में हम कैसे लिख रहे थे, एसओपी फॉर्म में हम लिख रहे थे समेशन। ओके, तो पीओएस फॉर्म में हम लिखते हैं पाई।
Okay, so this is the symbol for POS function of xyj and then 0 2 3 5 6। तो आप यहाँ पे कैपिटल M लिख के अंदर 0 2 3 5 एंड 6 यूज कर सकते हैं। ओके, सो I hope ये पॉइंट समझ में आया होगा आपके। प्रैक्टिस करिएगा, आपको जब आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे, खुद से लिखना ट्राई करेंगे, चेक कीजिएगा उसको कि आपने सही लिखा है या नहीं लिखा है, तो आपको ये बात समझ में आ जाएगी। तो देखिए हमने जो किया अभी, जो हमने सॉल्व किए थे क्वेश्चंस, तो देखिए हमें क्या मिला, एक पाई फॉर्म में मिला और एक समेशन फॉर्म में मिला। तो अगर कोई भी ट्रुथ टेबल है, कोई एक टेबल अगर मुझे गिवन है और उसमें सपोज समेशन में यानी मिन टर्म्स 1 3 6 और 7 गिवन है, तो इसका मतलब इन सब के लिए आउटपुट्स की वैल्यू क्या आएगी, 1, और बाकी सबके लिए क्या आएगी वो वैल्यू 0। ओके, तो इन्हीं आउटपुट्स के लिए अगर वैल्यू 1 आ रही है तो रिमेनिंग क्या होनी चाहिए आपके 0 2 4 5, इनके लिए वो वैल्यू क्या होगी, 0। और 0 हम किसके लिए यूज करते हैं, मैक्स टर्म्स के लिए। तो इसका मतलब कहने का ये मतलब है कि अगर किसी टेबल मतलब किसी लॉजिक में, किसी एक्सप्रेशन में या किसी ट्रुथ टेबल में अगर मिन टर्म्स गिवन है तो बाकी जितने भी बचे हैं वो सारे आपके क्या होंगे, मैक्स टर्म्स होंगे। और अगर मैक्स टर्म्स गिवन है तो बाकी जितने भी रिमेनिंग होंगे वो क्या होंगे, उनके मिन टर्म्स होंगे। क्लियर? तो अगर आप मैं अगर मैं लिख रहा हूँ pi 0 2 4 5, so this is max terms. तो अब उस टेबल में जो भी रिमेनिंग है 1 3 6 और 7, वो आपके क्या बन जाएँगे, मिन टर्म्स। क्लियर? इस तरीके से अगर 1 4 7 आपके मैक्स टर्म्स हैं तो 0 2 3 5 6 आपके मिन टर्म्स होंगे। तो ये सिंपल सा इंटरव्यू का क्वेश्चन है, आपको सिंपल 1 मार्क्स में पूछा जा सकता है कि अगर कोई एक्सप्रेशन है उसमें 1 4 7 आपके मैक्स टर्म्स हैं तो उनके मिन टर्म्स क्या होंगे। तो आपको पता होना चाहिए जस्ट जो भी टर्म्स लेफ्ट रह गए हैं वो सारे के सारे आपके क्या होंगे, मिन टर्म्स होंगे या वाइस वर्सा। ओके, चलिए तो अब अभी तक हमने एसओपी फॉर्म पढ़ ली, पीओएस फॉर्म पढ़ ली। एसओपी फॉर्म कहती है कि आप स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करेंगे, आपका आउटपुट 1 होना चाहिए। आप पहले टर्म्स को सॉरी वेरिएबल्स को प्रोडक्ट करेंगे और उनके बाद उनको एड ऑन कर देंगे, सम कर देंगे। पीओएस फॉर्म कहती है कि आप कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करेंगे, 0 आप आउटपुट कंसीडर करेंगे, आप सारे इनपुट वेरिएबल्स को पहले सम करेंगे और उसके बाद उनको प्रोडक्ट कर देंगे। क्लियर? अब देखिए ये एक टेबल है जिसमें एक्स वाई जी आपके क्या हैं, इनपुट वेरिएबल्स हैं। 0 से 7 तक लेके इसको बनाया गया है।
और इसमें ये दिखाया गया है कि क्या आपके मिन टर्म्स कैसे लिखे जाएंगे और आपके मैक्स टर्म्स कैसे लिखे जाएंगे। ठीक है, तो देखिए अगर मेरे इनपुट वेरिएबल्स जीरो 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 हैं, ओके, सो अगर मुझे मिन टर्म्स लिखने हैं तो मुझे क्या चाहिए, वन, तो यानी कि मुझे इन सबका कॉम्प्लीमेंट लेना पड़ेगा, तो वो क्या होगा, x bar y bar z bar, और मैं उनको क्या करूंगा, एंड। तो देखिए x bar dot y bar dot z bar, और मैं रिप्रेजेंट कैसे करूंगा उसको, एम जीरो। क्लियर। अगर मैं इसी को मैक्स टर्म्स फॉर्म में लिखना चाह रहा हूं तो मुझे आउटपुट क्या चाहिए, zero. Output mean the sense कि मैं इन सारे वेरिएबल्स को जीरो की तरह रीड करूंगा, तो ऑब्वियसली ये जीरो में ऑलरेडी गिवन है तो मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है। मैं सिंपल इनको क्या लिखूंगा, मैक्स टर्म्स में क्या किया जाता है, वेरिएबल्स को एड ऑन किया जाता है और ऑपरेशन अप्लाई किया जाता है। तो मैं इसे क्या लिखूंगा, x plus y plus z. तो मैंने यहाँ क्या लिख दिया, x plus y plus z. Okay, और इसको कैसे रिप्रेजेंट किया, कैपिटल एम नॉट से। क्लियर है। चलिए दूसरा देखते हैं, जीरो जीरो वन। तो जीरो जीरो वन क्या कर रहा है आपका, एक्स जीरो है, वाई जीरो है, जेड वन है। तो क्या होगा देखिए, अगर मुझे मिन टर्म्स में लिखना है तो मैं इसे क्या पढ़ूंगा, x bar y bar z. So x bar y bar z, और क्या रिप्रेजेंट करूंगा, एम वन। और इस तरीके से अगर मैं इसको पी ओ एस फॉर्म में पढ़ूंगा तो एक्स जीरो है, वाई जीरो है, अब मुझे जेड जीरो चाहिए, तो मैं क्या लिखूंगा इसे, जेड बार। तो मैं क्या लिखूंगा इसे, x plus y plus z bar. So x plus y plus z bar. Clear, और कैपिटल एम वन। तो आप प्रैक्टिस कीजिए, लिखने की ट्राई कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। एक दो बार आप लिखेंगे तो आप सही तरीके से फाइंड आउट कर पाएंगे। ठीक है जी। तो zero one zero simple x bar y z bar. अगर पी ओ एस फॉर्म में लिखूंगा तो हो जाएगा x plus y bar plus z, so x plus y bar plus z. Zero one one S O P form में लिखेंगे तो क्या होगा, x bar y z, x bar y z. अगर पी ओ एस फॉर्म में लिखेंगे तो क्या होगा, देखिए जीरो सेम रहेगा, so x plus y bar plus z bar, so x plus y bar z bar. सबसे लास्ट में देख लेते हैं one one zero, so x y z bar, x y z bar for min terms, that is equal to M six, and then x bar, क्योंकि x की वैल्यू वन गिवन है तो x bar plus y bar plus zero, z की वैल्यू जीरो गिवन है, so this is x bar plus y bar plus z, so this is M six. Okay, one one one, तीनों वन है तो x dot y dot z for M seven. And अगर मुझे मैक्स टर्म्स पढ़ने हैं तो ये सब क्या हो जाएंगे, जीरो जीरो जीरो। सो क्या बनेंगे, कैसे बनेंगे, x bar plus y bar plus z bar, so x bar plus y bar plus z bar, and that is equal to M seven. Okay, so for example मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूं। सपोज मेरे पास फोर वेरिएबल्स हैं, W X Y and Z कोई एक फंक्शन है और सपोज यहाँ पे कोई नंबरिंग है one zero one zero, so four है ये, sorry W X Y Z, इसका आप एस ओ पी लिखिए और इसी का आप पी ओ एस लिखिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर बताइएगा। और दूसरा मैं आपको दे रहा हूँ W X Y Z one one one, इसे आप एस ओ पी फॉर्म में लिखिएगा और इसी को आप पी ओ एस फॉर्म में लिखिएगा। क्लियर? तो ये आपका असाइनमेंट है, आप इसे कमेंट बॉक्स में डालिएगा तो मुझे समझ में आ जाएगा कि हाँ आपको ये बात समझ में आ गई। ओके, तो हमने मिन टर्म, मैक्स टर्म्स क्या होते हैं, कैसे फाइंड आउट किए जाते हैं, कैसे लिखे जाते हैं, एस ओ पी फॉर्म क्या होती है, पी ओ एस फॉर्म क्या होती है, ये सारी चीज़ें हमने आ, दो लेक्चर्स में कंप्लीट कर ली। अब, अब हम आ, किस तरीके से के मैप सॉल्व करते हैं, two variable, three variable, four variable K map क्या होता है, स्टैंडर्ड फॉर्म कैसे लिखी जाती है किसी एक्सप्रेशन की with the help of min terms, या कैनोनिकल फॉर्म क्या होती है, ये सारे पॉइंट्स हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। ओके, सो आज के लिए इतना ही। Thank you.